तो आज बन रहा है सबका मनपसंद, एकदम गर्मियों में स्पेशल बनने वाला कटहल का सब्जी। सेमी ग्रेवी टाइप का है, ज़बरदस्त बनता है। तो Su's Food Corner का स्पेशल बहुत टेस्टी कटहल का सब्जी। नमस्कार, मैं हूं शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूं मेरे चैनल Su's Food Corner पे। उम्मीद करती हूं कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को टैप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो पहले क्या की हूँ, मैं कटहल ले ली हूँ। ये ज़्यादा बड़ा कटहल नहीं था, लगभग एक के जी या कटहल होगा। तो उसमें से सब ऊपर वाला छिलका निकाल के जो लेयर होता है तो इसको मैं इस तरह से काट ली हूँ। ज़्यादा बड़ा पीसेस नहीं, ज़्यादा छोटा पीसेस भी नहीं। कटहल इस सीज़न में बहुत टेस्टी लगता है, सीजनल है, इसलिए इसको बहुत तरीके का बनता है। मैं ऐसे प्रीफर करती हूँ क्योंकि ये सेमी ग्रेवी रहता है और ऐसा मैं काटी हूँ ना, जो बीज वाला पोर्शन है ना वो बीचों बीच है, इससे ना पीसेस का लुक और टेस्ट दोनों अच्छा आता है। तो इसको मैं ले ली हूँ, इसको ना हम प्रेशर कुक करेंगे। तो पहले मैं कटहल डाल दी प्रेशर कुकर में। अब एक मीडियम टू लार्ज साइज़ का प्याज को ऐसे रफली काट के डाल दी हूँ। हल्दी डाली हूँ आधी छोटी चम्मच बस, और नमक डाल देंगे एक छोटी चम्मच, दो तेज पत्ते डाली हूँ और पानी डाल दी हूँ एक गिलास, लगभग ढाई सौ एम एल होगा। सब चीज़ों को मिला लें। अब इसको ना हाई फ्लेम पे सिर्फ एक सीटी में लगाना है और उसके बाद वेट करना है जब तक प्रेशर रिलीज़ ना हो। तो वो उधर हमारा बन रहा है। इधर मैं एक कढ़ाई में छः बड़े चम्मच तेल गरम की हूँ सरसों का। जब गर्म हो जाए दो Medium Size के आलू को थोड़े क्यूब काट के, चाहे थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं, अब चाहें तो इसमें आलू अवॉइड भी कर सकते हैं, पर इसका ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ। तो इसको थोड़ा फ्राई करना है, शैलो फ्राई, एकदम गोल्डन ब्राउन नहीं चाहिए, ज़रा सा फ्राई करना है क्योंकि ज़रा सा फ्राई करने में ना आलू का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और बहुत लोग ना कटहल भी फ्राई कर देते हैं आलू मतलब इसी तेल में, पर मैं कटहल को फ्राई नहीं करूँगी, तो आलू ही बस फ्राई कर रही हूँ। तब भी जो सब्जी बनेगा ना ज़बरदस्त बनेगा। तो आलू जो मेरा है शैलो फ्राई हो गया। उस तेल में एक इंच दालचीनी, एक Black Cardamom, दो इलायची, दो लौंग और दो तेज़पत्ता को तोड़ के डाल दी हूँ। अब क्या क्यों ना एक बड़े साइज़ के प्याज को बिना पानी के हम एक पेस्ट बना ली हूँ। तो बस गरम मसाला को पाँच सेकंड के लिए इस तेल में फ्राई करना है, उसका फ्लेवर्स आ जाए तो जो प्याज का पेस्ट है वो डालेंगे। एक इंपॉर्टेंट टिप यहाँ पे यह है कि जब प्याज का पेस्ट आप डाल रहे हैं, चाहें तो उस वक्त इमीडिएटली कवर कर लें क्योंकि बहुत छींटा आता है, नहीं तो हो तो आप अगर यूज़ टू है तो आप बिल्कुल इस तरह से पकाएं।
प्याज के पेस्ट को मीडियम हाई फ्लेम में लगभग तीन से चार मिनट पकाना है या तब तक पकाना है जब तक देखिए कलर इस तरह से ना आ जाए, हल्का ब्राउनिश कैरेमल कलर आ जाए, यानी जो प्याज का पेस्ट है ना वो अच्छे से पकना चाहिए। जितना अच्छा ये पकेगा उतना सुंदर कलर आएगा। जब ये पक जाए, एक छोटी चम्मच नॉर्मल रेड चिली पाउडर, एक छोटे चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर एक छोटे चम्मच और धनिया पाउडर एक बड़ा चम्मच डालना है। इन सब मसालों को एक बारी अच्छे से प्याज के साथ हम अच्छे से मिला लेंगे और ताकि जो सूखे मसाले हैं और जो प्याज है अच्छे से मिल जाए। बस लगभग 30-40 सेकंड लगेगा। उसके बाद इसमें हम एक पेस्ट डालेंगे। तेल सेपरेट हो गया है, मीडियम हाई फ्लेम पे ही कुक हो रहा है। दस कली लहसुन का, आधा इंच अदरक, आधा छोटी चम्मच जीरा और तीन चार चम्मच पानी मिला के एक पेस्ट बना दी हूँ। तो इसको हम डाल दिए इस जो प्याज और मसालों के पेस्ट में और सब चीज़ों को एक बारी मिला लेंगे। ये जो फ्लेवर आएगा ना, पूरा रस्टिक फ्लेवर आएगा। धनिया पाउडर जो है हम हम पाउडर डाले हैं, जीरा जो है हम पीस लिए हैं, तो बहुत अलग से फ्लेवर आता है। तो बस चार से पाँच मिनट मीडियम हाई फ्लेम पे भूनना है, तब तक जब तक देखिए मसाले से तेल सेपरेट ना हो। फिर उसके बाद दो बड़े साइज़ के टमाटर को प्यूरी बना दे, बस ग्राइंडर में ब्लेंड कर दे बिना पानी के। पानी डाल देंगे तो फ्लेवर चेंज हो जाएगा। उसके बाद उस टमाटर के पेस्ट को इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच भर। टमाटर का पेस्ट डालने के बाद नमक डालने से बहुत जल्दी वो कुक हो जाता है। तो आधी छोटी चम्मच नमक डाल के एक बारी मिला लें। मिलाने के बाद अभी तीन से चार मिनट और इसको खुले आंच पे हम मीडियम हाई फ्लेम पे भूनेंगे। आप देखेंगे धीरे धीरे ना मसाले का अमाउंट कम हो जाएगा। और बेसिक मसाले हैं, सब हमारे घर में अवेलेबल रहते हैं। बस तीन से चार मिनट इस तरह से मीडियम हाई फ्लेम में भूनने के बाद अब देखिए तेल सेपरेट हो गया है। इस स्टेज पे हम जो आलू सैलो फ्राई किए थे ना वो डाल देंगे। डाल के एक बार ही मिला लेंगे। तो आलू को अभी हमारा जो मसाला है ऑलमोस्ट आधा पक गया था, तेल छोड़ने लगा था। तो अब आलू जो डाले हैं थोड़ा सा वो जो टमाटर वाला पीसे थे ना उसमें एक चम्मच पानी डाल के मैं डाल दी हूँ और फ्लेम एकदम लो करके चार पाँच मिनट छोड़ दी हूँ। तो जो लो करके हम ढके हैं उसमें जो वेपर बना उसमें आलू जो है ऑलमोस्ट पूरा पक गया है सेवेंटी एटी परसेंट और मसाला का कलर पूरा चेंज हो गया है, भुना भुना सा हो गया है। तो बस वही हमको ध्यान रखना है कि जो मसाला है वो अच्छे से पक जाना चाहिए। और तेल जो है मैं नॉर्मल से थोड़ा कम ही यूज़ की हूँ, नहीं तो बहुत तेल इसमें यूज़ करते हैं कटहल का सब्ज़ी बनाने में। मैं जितना कम में हो पाए वो की हूँ। कटहल जो है हमारा एक सिटी में पूरा ऑलमोस्ट एटी नाइन्टी परसेंट कुक हो गया है। और ये है कटहल का पानी, ये स्वाद लाएगा हमारे करी में। तो पहले कटहल डाल दें और डाल के भी फ्लेम हाई ही कर लें। हम पहले ही बोल चुके हैं कि हाई फ्लेम करना है। अभी कटहल को भूनना है हाई फ्लेम में तीन से चार मिनट। थोड़ा नमक मैं डाल दी हूँ, टेस्ट करके आप इस स्टेज पे डाल सकते हैं, क्योंकि ग्रेवी में भी हल्का जो हम लिक्विड यूज़ करेंगे ना नमक होगा। तो मकसद यहाँ पे ये है कि कटहल मसाले में अच्छे से थोड़ा रोस्ट होना चाहिए।
चार पाँच मिनट मीडियम हाई फ्लेम पे इसको हम रोस्ट करेंगे। और देखिए, क्योंकि कटहल हम एक सीटी लगाए थे ना, वो पूरा परफेक्ट पका है। अगर ज़्यादा पक जाएगा तो फिर कटहल का सब्जी का वो मज़ा नहीं आएगा। एकदम परफेक्ट पका है ताकि तीन चार मिनट इसमें हम भून पाए। और जो मेरा कटहल है ना, कितना अच्छा भुनाया है देखिए, इंटैक्ट है, टूटा नहीं है और सॉफ्ट है और मसाले में अच्छे से एकदम लपेट गया है। और नीचे जो कढ़ाई का तला है पूरा साफ है, जिससे ये पता चलता है कि जो मसाला है अच्छे से रोस्ट हो गया है। अब इस स्टेज पे हम जो लिक्विड था ना, कटहल जो उबाले थे प्याज और हल्दी वाला पानी, वो डाल देंगे। उसके बाद आप चाहे जितना आपको ग्रेवी चाहिए, मैं तो सेमी ग्रेवी रखती हूँ, थोड़ा लटपटा, तो मैं ज़्यादा नहीं डाली हूँ, लगभग आधी छोटी ग्लास, मतलब टोटल एक ग्लास पानी ही होगा मेरा इसमें कटहल में, तो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और अब जब एक उबाल आ जाए उसमें गरम मसाला पाउडर एक छोटी चम्मच डालूँ। ये मेरा घर का गरम मसाला पाउडर है, बाहर का यूज़ ना करें, घर में बना के गरम मसाला यूज़ करें। आपका जो सब्जी है ना उसका स्वाद बदल जाएगा। तो एक बार इस तरह से उबाल आ जाए तो उसके बाद ढक दे थोड़ा मीडियम फ्लेम पे, बस दो मिनट तक, ताकि सब चीज़ अच्छे से मिल जाए। और देखिए ढकने के बाद क्या रिजल्ट हुआ, तेल जो है वो ऊपर आ गया है, इसका मतलब परफेक्ट है। अब ख़ास मेरा ट्रिक है कि लास्ट को जब आपको लगे कि आपका सब्जी बन गया है, एक बड़ा चम्मच देसी घी डालें और फिर कटा हुआ धनिया पत्ता, और ये जो है ना कटहल के सब्जी को पूरा ट्रांसफॉर्म कर देगा। गैस ऑफ कर दे और सर्व करने के लिए पूरा तैयार है मेरा कटहल का सब्जी। बहुत ही ज़बरदस्त बना है, आप देख पा रहे होंगे। फ्लेवर्स जो है पूरा सबलाइम है, एकदम देसी स्टाइल में बनाए हैं हम। और जो लास्ट को देसी घी वाला ट्रिक है ना, वो बहुत यूज़फुल है और कितना सुंदर लग रहा है देखिए। एक बार ये कटहल का सब्जी आप बनाएंगे ना तो हमेशा ये रेसिपी फॉलो करेंगे। और सबसे बड़ा बात है कि इसका जो स्मेल है और टेक्सचर है ना, पूरा नॉनवेज की तरह, मतलब आ, मटन या मीट की तरह लगता है। तो ये टच है स्पेशल इसका, ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी। तो अब समय है कमेंट ऑफ द डे का। तो आज का कमेंट ऑफ द डे है सुभश्री साहू का। वो लिखती है, wow, it's a very awaited recipe for me and the important thing was I love your tips which is necessary while cooking and I love your channel specially. तो ये कमेंट की है स्ट्रीट स्टाइल veg चाउमीन का। तो थैंक यू सुभश्री, आपने इतना अच्छा प्यारा कमेंट दिया और मेरी रेसिपी को देख के उस पर टाइम निकाल के इतना प्यारा कमेंट करके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज का जो रेसिपी है कटहल का, ये भी ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। स्पेशल टिप्स एंड ट्रिक्स है और क्लासिक स्टाइल में बना है, एक बार ट्राई कीजिए और करके मुझे फीडबैक दीजिए। उम्मीद करती हूँ जो वीडियो है मेरा आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.